नमस्कार सभी को, मैं दीक्षा चौधरी, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Sankalp Hamara में। आज की इस वीडियो में हम Blood के बारे में जानने वाले हैं, यानी रक्त के बारे में जानने वाले हैं। इससे पहले की वीडियो में हमने हृदय के बारे में जाना और उससे पहले हमने स्केलेटन सिस्टम के बारे में जाना और आज हम जानने वाले हैं Blood यानी रक्त। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि रक्त क्या होता है और रक्त की हमारे शरीर में क्या भूमिका है। Blood, जिस तरह हमने अपने आसपास देखा है कि हमें एक स्थान से जाने, एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए किसी व्हीकल्स या ट्रांसपोर्टेशन की आवश्यकता होती है, यातायात के साधन की। तो उसी तरह हमारे शरीर में भी उपयोगी पदार्थों को, हार्मोन्स को और एंजाइम्स को, साथ ही साथ गैसेस को एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए कुछ उपयोगी पदार्थ की आवश्यकता होती है। वो उपयोगी पदार्थ हमारा क्या है? Blood, रक्त। तो रक्त का मुख्य कार्य है परिवहन, परिवहन करना। रक्त का मुख्य कार्य क्या है? परिवहन करना, उपयोगी पदार्थों का परिवहन करना पूरे शरीर में, क्योंकि रक्त ही एक ऐसी पदार्थ है जो पूरे शरीर में जाता है और उसी की सहायता से हमारे शरीर में सभी उपयोगी पदार्थ जाते हैं। सबसे पहले रक्त का, रक्त परिसंचरण की खोज वो किसने करी थी, क्या आपको पता है? रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे ने करी थी। रक्त परिसंचरण की खोज किसने करी थी? परिसंचरण की खोज सबसे पहले विलियम हार्वे ने करी। विलियम हार्वे। रक्त परिसंचरण की खोज सबसे पहले किसने करी? विलियम हार्वे ने। आप चाहें तो साथ के साथ ये लिख भी सकते हैं कि रक्त परिसंचरण की खोज सबसे पहले विलियम हार्वे ने करी और Blood का हमारे शरीर में क्या काम है, ये सब बातें आप लिख सकते हैं। रक्त एक संयोजी ऊतक होता है, संयोजी ऊतक होता है और जिसका पीएच मान होता है 7.4। रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4। 7.4 जब 7 से पीएच मान बढ़ते हैं, 7, 7.1, 7.2 नीचे इस तरह से बढ़ते जाते हैं, तो जो पदार्थों की प्रकृति होती है वो होती है क्षारीय। कैसी प्रकृति होती है? क्षारीय। जबकि इसके विपरीत यदि घटते जाते हैं पीएच मान 6, 5, 4।
तो जो प्रकृति होती है पदार्थों की वो क्या होती है? अम्लीय, अम्लीय। अब चूंकि हमारे रक्त का पीएच मान 7.4 है, इस कारण रक्त की प्रकृति कैसी होगी? क्षारीय। तो seven point P H, seven point four P H होने के कारण रक्त की प्रकृति क्षारीय होती है। साथ में सबसे पहले रक्त परिसंचरण की खोज किसने करी? विलियम हार्वे ने करी। रक्त एक संयोजी ऊतक है, ध्यान रखिए, अगर पेपर में प्रश्न पूछा गया रक्त कैसा ऊतक है तो कैसा ऊतक है? संयोजी ऊतक है। स्वस्थ मानव में रक्त कितना होता है? स्वस्थ मानव में रक्त साढ़े पांच लीटर होता है। कितना होता है? साढ़े पांच लीटर। ये जो साढ़े पांच लीटर है ये पुरुषों में है, जबकि महिलाओं में आधा लीटर कम होता है। महिलाओं में रक्त कितना होता है? पांच लीटर। ये किसमें है? मैन में, मेल। और फीमेल में कितना होता है? फाइव लीटर। फीमेल में होता है फाइव लीटर और मेल में होता है साढ़े पांच लीटर, है ना। तो रक्त कितना होता है? साढ़े पांच लीटर मेल में और फीमेल में कितना होता है? पांच लीटर। इसके साथ साथ जब रक्त का निर्माण कहाँ होता है? रक्त का निर्माण जब हम भ्रूण अवस्था में होते हैं, भ्रूण अवस्था में यानी जब कोई बालक शिशु गर्भ की अवस्था में होता है, भ्रूण अवस्था में होता है, उस समय रक्त का निर्माण यकृत में होता है। उसके साथ साथ सामान्य मनुष्य, हम लोग किसमें है? सामान्य में है, तो हमारे अंदर रक्त का निर्माण कहाँ होता है? हमने बोन एक लेसन पढ़ा था, हड्डियां, अस्थियां, बोन, उसमें हमने बोन में पढ़ा था इस तरह बोन में एक बोन मैरो होती है, अस्थि मज्जा। क्या पढ़ा था? अस्थि मज्जा था हमारा, अस्थि मज्जा, अस्थि मज्जा। इंग्लिश में हम इसको क्या बोलते हैं? Bone marrow, bone marrow. तो स्वस्थ मनुष्य में और जो मनुष्य होते हैं मानव, उनमें रक्त का निर्माण कहाँ होता है? वयस्कों में रक्त का निर्माण बोन मैरो अस्थि मज्जा में होता है। अस्थि मज्जा हड्डियों के बीच में एक जालीनुमा आकृति की थी, इसमें किसका निर्माण होता है? रक्त का निर्माण होता है। जो हमारा वेट होता है, जिसे हम कभी अपना वजन तोलते हैं, तो उस वेट में सात परसेंट जो हमारा वेट होता है, भार होता है, वो Blood का ही होता है। सेवन परसेंट वेट हमारा किसका होता है? सेवन परसेंट वेट जो है वो हमारा Blood का होता है।
सेवन परसेंट वेट किसका होता है हमारा? Blood का होता है। एक बार Blood के बारे में जो जो अभी हमने जानकारी पढ़ी है उन्हें रिवाइज करते हैं, फिर हम आगे की ओर बढ़ेंगे। हमने सबसे पहले Blood के बारे में जाना, Blood का क्या कार्य है। Blood क्या करता है? सभी उपयोगी पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन करता है, भेजता है। वो उपयोगी पदार्थ क्या हैं? हार्मोन्स हैं, एंजाइम्स हैं, साथ में गैसेस हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 उसको वापस लेकर आता है। तो ये सब कार्य कौन करता है? Blood करता है। Blood में सबसे पहले हमने जाना कि जो इसका ये परिवहन करता है, इस परिसंचरण तंत्र की खोज, इस परिसंचरण के रक्त परिसंचरण की खोज सबसे पहले किसने करी? यहाँ पर आएगा रक्त परिसंचरण। रक्त परिसंचरण की खोज सबसे पहले विलियम हार्वे ने करी। विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण की खोज करी, साथ में बताया कि जो रक्त परिसंचरण का पीएच मान है वो कि सॉरी विलियम हार्वे ने ये नहीं बताया, रक्त विलियम हार्वे ने केवल रक्त परिसंचरण की खोज करी। फिर हमने उसके बाद देखा कि रक्त का पीएच मान 7.4 होता है, इसलिए इसकी प्रकृति कैसी होगी? क्षारीय इसकी प्रकृति होगी। क्षारीय इसकी क्या होगी? प्रकृति होगी, क्योंकि सात से ऊपर जितने भी जाएंगे उनकी प्रकृति कैसी होगी? क्षारीय, और सात से नीचे जितने जाएंगे उनकी प्रकृति कैसी होगी? अम्लीय। इसके बाद हमने जाना, यानी हमारा जो वेट है, वेट में सात परसेंट जो वेट होता है हमारा वजन, वो किसका रहता है? वो रक्त का होता है। रक्त का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में होता है। और जो भ्रूण अवस्था में रक्त का निर्माण कहाँ होता है? यकृत में होता है। अच्छा, आपने सुना होगा Blood bank कहा जाता है, हमारे शरीर में भी Blood bank होती है। वो Blood bank क्या होती है, इसे मैं यहाँ लिख देती हूँ, ओके, इसे मिटा देती हूँ, ओके। Blood bank जिसे हमें बाहर से हमें कभी Blood की आवश्यकता आवश्यकता होती है, Blood की कमी हो जाती है, तो हम क्या करते हैं, Blood bank के पास बाहर जाते हैं और लेकर आते हैं Blood. इसी तरह हमारे शरीर में भी एक Blood bank होती है जिसको हम बोलते हैं स्प्लीन। क्या बोलते हैं हम इसको? स्प्लीन। हिंदी में हम इसको प्लीहा और तिल्ली भी कहते हैं, प्लीहा और तिल्ली, प्लीहा और तिल्ली। ये हिंदी की भाषा है प्लीहा और तिल्ली, और इंग्लिश में हम स्प्लीन बोलते हैं। तो Blood bank किसको बोलते हैं? स्प्लीन को बोलते हैं। स्प्लीन क्या करती है? Blood मतलब इसमें स्प्लीन में स्टोर रहता है। जब हमें कभी जरूरत होती है ज्यादा Blood की, तो वो किसके थ्रू आता है? स्प्लीन के थ्रू आता है।
इसके बाद हमने जाना कि मेल में कितना Blood होता है, साढ़े पाँच लीटर, और फीमेल में कितना होता है, पाँच लीटर। फीमेल में थोड़ा Blood क्या होता है, कम होता है। यहाँ तक हमने Blood के बारे में जानकारी ली। अब इसके बाद हम जानेंगे, जैसा कि हमने, मैंने चार्ट में बनाया है यहाँ पे, Blood को मैंने दो भागों में बांटा है, Plasma और कार्पल्स। सॉरी, कार्पल्स की स्पेलिंग यहाँ पे गलत है, कार्पल्स की स्पेलिंग होगी कार्पल्स। तो Blood को दो भागों में बांटा, Plasma में, कार्पल्स में। पहले हम इसको मिटाते हैं, फिर उसके बाद में हम इस डायग्राम के बारे में बातें करेंगे। इसके बाद हम जानेंगे Blood को हमने कितने भागों में डिवाइड किया। Blood को हमने दो भागों में मुख्यतः डिवाइड किया। फर्स्ट है हमारा Plasma एंड सेकंड है हमारा कार्पल्स। Plasma के अंतर्गत तो आज हम पढ़ने वाले हैं Plasma, और आई थिंक हम आरबीसी भी कंप्लीट कर लें एंड डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स हम नेक्स्ट डे कंप्लीट करेंगे। तो फिलहाल आज के लिए हम Plasma और आरबीसी पे फोकस करेंगे। पहले हम पढ़ेंगे Plasma, Plasma और दूसरा कार्पल्स। Plasma क्या है, ये लिक्विड फॉर्म में है, जबकि कार्पल्स क्या है, ये रुधिराणु यानी अणु है, छोटे-छोटे अणु के रूप में है, जबकि Plasma क्या है, लिक्विड रूप में है। Blood का लगभग 55 से 60% क्या है, Plasma, यानी किसी में, किसी बुक में 55 लिखा है, किसी में 60, समथिंग बीच में, तो इसीलिए ये दोनों ले लिए गए हैं। लेकिन हम कितना मान लेते हैं, हम मान लेते हैं 60, मोस्टली बुकों में 60 दिया हुआ है, 60 मान लेते हैं। और कार्पल्स में, कार्पल्स को 40 से 45% हम मुख्यतः इतना होता है, 40 मानते हैं, क्योंकि दोनों में से कोई एक परसेंटेज लेनी होगी समझने के लिए। ज़्यादातर 60 और 40 दिया है, पर कोई नहीं, अगर इसके बीच में को अगर आ गए तो फिर हम वो भी लगा सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे जानने के लिए ये लिखा है। 60% हमारा Plasma है, Blood का, Blood का 60% Plasma है, और जिसमें कि रुधिराणु कितने हैं, 40%। Plasma के 60% में से भी 90% तो हमारा क्या है, जल है। जो बचा 10% वो प्रोटीन प्लस कार्बोहाइड्रेट है। क्या है, प्रोटीन प्लस कार्बोहाइड्रेट। Plasma 60% है, उसमें से भी 90%, 60% का 90% जल है, और जो 10% है उसमें प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट है। Plasma का जो रंग है वो पीला है। किस तरह का है, पीला। ये पीले रंग का तरल पदार्थ है, तरल पदार्थ।
तरल पदार्थ। पूरी तरह तरल नहीं है। जैसे Plasma आपने देखा होगा, आ, बलगम वगैरह आपने देखा है, उस तरह का कुछ रहता है ये, है ना। बलगम, जेली, जेली भी नहीं, जो जेली थोड़ी कठोर होती है, जेली नहीं बोल सकते, बलगम टाइप का है Plasma. प्योर तरल पानी की तरह नहीं है, इसीलिए इसमें नब्बे परसेंट जल है और दस परसेंट प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट है। और इसका रंग कैसा होता है? पीला होता है और ये तरल पदार्थ होता है, ये पीला और तरल पदार्थ होता है। इसके बाद Plasma में जो प्रोटीन पाई जाती हैं वो तीन प्रकार की ये प्रोटीन है, फाइब्रिनोजेन, प्रोथ्रोम्बिन और हेपेरिन। फाइब्रिनोजेन, प्रोथ्रोम्बिन और हेपेरिन, तीन प्रकार की प्रोटीन Plasma में पाई जाती है, जिसमें कि फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन का क्या काम होता है, ये रक्त को जमाती है, रक्त को जमाने का काम होता है, रक्त को जमाना, जिसे हम बोलते हैं रक्त का थक्का बनना। फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन रक्त को थक्का बनाने के काम आती हैं जब किसी का एक्सीडेंट हो जाता है या थोड़ी चोट लग जाती है, तो उसके बाद रक्त को बहता रहेगा, बहता रहेगा, बहता रहेगा, लेकिन उसे रोकने के लिए हमारे शरीर में इस तरह की व्यवस्था की गई है कि जिससे कि Blood रुक सके। क्योंकि अगर ज़्यादा गंभीर चोट लगी है तो उसके मतलब पट्टी तो करनी पड़ेगी, लेकिन धीरे धीरे Blood तभी रुकेगा जब तक हमारे शरीर में थक्का बनेगा। अगर थक्का नहीं बना तो आप बाहर से कितनी भी पट्टियां कर लिए, रक्त क्या है, बहेगा, कब तक पट्टियां करेंगे। तो शरीर के अंतर्गत इस तरह की व्यवस्था की गई है कि रक्त को जमाए, थक्का बनाए और बाद में उसके ऊपर एक स्किन की लेयर बन सके। तो वो रक्त को थक्का बनाने की प्रक्रिया किस प्रोटीन के थ्रू होती है? फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन, जो किस में पाए जाते हैं? Plasma में। साथ ही साथ हेपरिन क्या करती है फिर? हेपरिन इसका अपोजिट काम करती है। हेपरिन रक्त को जमने से रोकती है। हेपरिन क्या करती है? जमने से रोकती है, थक्का बनाने से रोकती है, जमने से रोकती है। अब ये तो उल्टा हो गया बिल्कुल, यानी दो प्रोटीन जो है वो रक्त को जमा रही है और एक प्रोटीन जमने से रोकती है। अगर रक्त ज्यादा जमने लगा, मान लीजिए फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन की कैपेसिटी ज्यादा हो गई और ये Blood को जमाने लगे, क्लॉट करने लगे, तो हमारी जो जो हमारे वेसल्स हैं, नसें हैं, इनमें रक्त क्या है, अंदर जमने लगेगा। तो उस जमने को रोकने के लिए हेपरिन, हेपरिन प्रोटीन क्या करती है, उसे रोकती है। क्या करती है? उसे रोकती है और जमने नहीं देती।
यही मुख्य काम किसका है? हेपरिन का। तो शरीर में इस तरह की व्यवस्था की गई है कि ना तो हमारा Blood ज़्यादा ही जम पाए और ना ज़्यादा ही ऐसा हो कि वो जम ही ना पाए। तो जो है फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन जो क्या होती है, जैसे ही बाहर चोट लगती है तो ये सक्रिय हो जाती हैं, वायु से आके सक्रिय हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होती है, Blood क्लॉटिंग बनना स्टार्ट हो जाती है। जबकि अंतर अं, अगर ये अंदर जमने लगा Blood तो प्रॉब्लम हो जाएगी, अटैक, हार्ट अटैक वगैरह की समस्या आ जाएगी, Blood हर जगह नर्व्स में नहीं पहुंच पाएगा। तो तो हेपरिन क्या करती है, उस जमने से रोकने के लिए हेपरिन को बनाया गया है। उसके बाद Plasma में ही एंटीबॉडी पाई जाती है। एंटीबॉडी क्या करती है, हमारे शरीर के अंतर्गत कोई भी बीमारी आती है तो उससे लड़ने का काम कौन करती है, एंटीबॉडी करती है। शरीर के अंतर्गत बहुत सारी बीमारी आती हैं और कोरोना वगैरह में भी हमने काफ़ी देखा, कोरोना में मुख्यतः बुखारों में हर चीज़ में ज़्यादातर बीमारी आती है, तो हमें कौन बचाता है, उनसे लड़ने का काम हमारे शरीर में कौन करता है, एंटीबॉडी करती है। ये हमने Plasma के बारे में समझा। एक बार हम दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं कि Plasma में कौन-कौन सी प्रोटीन थी। फाइब्रिनोजेन थी, प्रोथ्रोम्बिन थी, हेपेरिन थी। फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन क्या कर रही थी, रक्त को जमाने का काम कर रही थी, जबकि हेपेरिन क्या कर रही थी, जमने से रोक रही थी। उसके बाद एंटीबॉडीज भी किसमें पाई जाती हैं, Plasma में पाई जाती हैं, और ये क्या करती हैं, ये हमारे अंतर्गत जो बीमारी होती है उनसे लड़ने के लिए रोकती है। अच्छा, जब हम फाइब्रिनोजेन को Plasma में से निकाल लें, फाइब्रिनोजेन को Plasma में से निकाल लिया, तो जो ये पदार्थ बचेगा इसको हम क्या नाम देंगे, इसको एक नाम दिया गया है। जब हम फाइब्रिनोजेन को निकाल लेंगे Plasma में से तो हम इसको बोलेंगे सेरम। सेरम ये पीले ही रंग का होगा। आ, प्रश्न आ सकता है पेपर में कि फाइब्रिनोजेन को निकालने पर Plasma में से यदि हम फाइब्रिनोजेन को निकाल लेते हैं तो उस पदार्थ को हम क्या बोलते हैं, सेरम बोलते हैं। या फिर इस तरह भी बोल सकते हैं कि सेरम हमें कैसे प्राप्त होता है, या सेरम हमें कैसे प्राप्त होता है। यहाँ इस तरह से भी प्रश्न आ सकता है कि सेरम में से कौन सा पदार्थ जो है, कौन सी प्रोटीन निकाल ली जाती है जब हमें सेरम प्राप्त होता है, तो कौन सी फाइब्रिनोजेन प्रोटीन निकाली जाती है। यहाँ तक हमने Plasma के बारे में जाना। अब हम जानेंगे कार्पल्स यानी रुधिराणु के बारे में। Plasma यहाँ तक कंप्लीट होता है, उसके बाद आता है रुधिराणु। रुधिराणु में आज हम जानेंगे आरबीसी के बारे में। आरबी रुधिराणु को भी तीन भागों में हमने डिवाइड किया, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स। मुख्यतः आपने सुनी होंगी Red blood cells या रेड Blood कॉर्पल्स भी हम बोल सकते हैं, डब्ल्यूबीसी व्हाइट Blood कॉर्पल्स और प्लेटलेट्स।
आरबीसी जो है इसका पहले हम इसे मिटाते हैं, फिर हम आरबीसी के बारे में समझाएंगे। तो इसके बाद अब हम पढ़ने वाले हैं रेड ब्लड सेल्स के बारे में। इसकी आरबीसी की फुल फॉर्म क्या है, सबसे पहले वो लिखते हैं हम red blood cells, red blood cell, red blood cells या red blood, red blood corpuscles हम भी हम बोल सकते हैं। आरबीसी जो लगभग रुधिराणु का निन्यानवे प्रतिशत भाग हमारा किसका है, आरबीसी का है। केवल एक प्रतिशत भाग में क्या है, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स हैं। आरबीसी की संख्या मानव शरीर में कम से कम, आरबीसी की संख्या मानव शरीर में पचास लाख होती है। कितनी होती है? पचास लाख। यानी पचास लाख हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल्स मौजूद हैं। ये red blood cells, इन रेड ब्लड सेल्स जो हैं इनमें क्या होता है? रेड ब्लड सेल्स जो हैं वो किससे मिलकर बनी होती हैं? हीमोग्लोबिन से। रेड ब्लड सेल्स में क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन, एचबी, हीमोग्लोबिन। और ये हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? आयरन, एफई। यानी रेड ब्लड सेल्स में क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? एफई, आयरन। तो जब कभी हम हमारे अंदर रेड ब्लड सेल्स की कमी होती है तो डॉक्टर हमें किसका, किसको प्रिस्क्राइब करते हैं? एफई यानी आयरन की गोलियां, आयरन की टेबलेट्स देते हैं कि आप ये खाइए और आपका हीमोग्लोबिन बढ़ेगा, या और जिससे क्या होगा, हमारी आरबीसी भी बढ़ी, बढ़ेंगी। आपने जब हमने हृदय का लेसन पढ़ा तो उसमें हमने बताया कि हीमोग्लोबिन क्या करता है। हीमोग्लोबिन शरीर में उपस्थित ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करता है, सप्लाई करता है सभी सेलों में। तो जब हमारे अंदर आरबीसी हीमोग्लोबिन अच्छा होगा तभी हमारे सभी सेलों में क्या पहुंच पाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड पहुंच पाएगी, सॉरी ऑक्सीजन पहुंच पाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड लेके आ पाएंगे। अक्सर क्या होता है, जो गर्ल्स में हीमोग्लोबिन की क्या होती है, मात्रा कम होती है। गर्ल्स में, वुमेन में हीमोग्लोबिन की मात्रा अक्सर गर्ल्स में क्या होता है, गर्ल्स में हीमोग्लोबिन की मात्रा जो है वो बारह पॉइंट पाँच से लगभग पंद्रह पॉइंट पाँच ग्राम डेसीलीटर होती है। तो ये वाली जो किसकी है, ये है फीमेल की। और जो नीचे वाली है तेरह पॉइंट पाँच से सत्रह पॉइंट पाँच ग्राम प्रति डेसीलीटर, ये है मेल की। जब फीमेल में जो हीमोग्लोबिन है उसकी संख्या कैसी होती है, कम होती है, बारह पॉइंट पाँच से पंद्रह पॉइंट पाँच ग्राम डेसीलीटर, जिसकी वजह से आपने देखा होगा जब हीमोग्लोबिन की संख्या मुख्यतः इतनी नहीं हो पाती है औरतों में घट जाती है। तो हीमोग्लोबिन का काम मुख्यतः क्या है, ऑक्सीजन को पहुंचाना सेल्स तक। अब यदि हीमोग्लोबिन की कमी हो गई तो ऑक्सीजन सेलों में नहीं पहुंच पाएगी, और जब ऑक्सीजन नहीं सेल में पहुंच पाएगी तो क्या होगा, चक्कर आने स्टार्ट हो जाएंगे। इसीलिए लड़कियों को मुख्यतः ज्यादा चक्कर आते हैं।
ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी पूरी तरह शरीर में, तो फिर क्या होंगे, चक्कर आने स्टार्ट होंगे। और फीमेल में हीमोग्लोबिन जो है वो कम भी होता है, बारह पॉइंट पाँच से कितना होता है, पंद्रह पॉइंट पाँच ग्राम। जबकि पुरुषों में हीमोग्लोबिन क्या होता है, तेरह पॉइंट पाँच से सत्रह पॉइंट पाँच ग्राम डेसीलीटर होता है, ज्यादा होता है। इसीलिए पुरुषों में थोड़ी बीमारी कम देखी जाती है चक्कर आने की, महिलाओं में ज्यादा देखी जाती है, इसीलिए क्योंकि उनमें हीमोग्लोबिन क्या होता है, कम होता है। Red blood cells, लाल रक्त कणिकाएं होती हैं, इनका निर्माण कहाँ होता है? भ्रूण अवस्था में तो इनका निर्माण रक्त में होता है, सॉरी यकृत में होता है। भ्रूण अवस्था में इनका निर्माण कहाँ होता है? यकृत में। इसे मैं यहाँ लिख देती हूँ, यकृत में, भ्रूण अवस्था में। जबकि सामान्य स्थिति में इसका निर्माण कहाँ होता है? बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में। सामान्य स्थान पे, सामान्य अवस्था में कहाँ होता है? बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में। जब आरबीसी, आरबीसी का जो जीवन काल है वो एक सौ बीस दिन होता है, यानी जीवन काल कितना है इसका, एक सौ बीस दिन। एक सौ बीस दिन के बाद क्या हो जाती है, ये डेड हो जाती है। ये इनका जीवन काल है। जैसे हमारा जीवन काल उसी तरह आरबीसी का भी जीवन काल होता है। तो एक सौ बीस दिन में क्या हो जाती है, डेड हो जाती हैं। जब ये डेड हो जाती हैं तो ये कहाँ जाती हैं, स्प्लीन में जाती हैं। कहाँ जाती हैं, स्प्लीन। इसीलिए स्प्लीन को ग्रेवयार्ड यानी कब्र कहा जाता है। आरबीसी की कब्र किसे कहा जाता है, ग्रेवयार्ड या कब्र किसे कहा जाता है, स्प्लीन को, क्योंकि सभी मृत आरबीसी कहाँ जाती हैं, स्प्लीन में जाती हैं, ग्रेवयार्ड में जाती हैं। जब हमें कभी चोट भी लग जाती है, ऐसा नहीं है कि एक सौ बीस दिन में ही ये डेड होंगी, जब हमें कभी चोट लग जाती है तो वहां पे भी सेल्स मरती हैं हमारी, क्योंकि सेल्स मरती हैं, हमने देखा चोट लग जाती है हमारे, जो मान लीजिए यहाँ पे बॉक्सर वगैरह मुक्के मारते हैं तो यहाँ सूज जाता है, हरा हरा नीला नीला हो जाता है, तो वो क्या है, सेल्स मर चुकी हैं, तो उनकी सेल्स मर चुकी हैं, उनमें आरबीसी भी मर चुकी है, तो वो आरबीसी कहाँ जाएंगे, अब स्प्लीन में जाएंगे। ये स्प्लीन जो है वो लेफ्ट साइड में रिब्स के नीचे होती है, लेफ्ट साइड में रिब्स के नीचे, जो हमारी पसलियां हैं उनके नीचे होती है, और ये हमें मुख्यतः दिखाई नहीं देती। ये दिखाई तब देती है जब इसमें कोई समस्या हो जाए, ये सूज जाए, तब हमें महसूस होता है यहाँ पर। वैसे ये रिब्स के अंदर होती हैं तो हमें दिखाई नहीं देती। Red blood cells में हमने क्या-क्या समझा, पहले हम उसे एक बार रिवाइज करते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स के बारे में समझेंगे। Red blood cells के बारे में हमने जाना। सबसे पहले आरबीसी की फुल फॉर्म क्या है, red blood cells. Red blood cells यानी कार्पल्स का रुधिराणु का निन्यानवे प्रतिशत क्या होता है हमारे शरीर में, Red blood cells होती हैं। और हमारे शरीर में Red blood cells की कितनी मात्रा होती है, पचास लाख इसकी मात्रा होती है।
आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन किससे प्राप्त होता है? हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? एफ ई यानी आयरन पाया जाता है। यदि हमें कभी आरबीसी की, आरबीसी हमारी संख्या कम हो आरबीसी की, तो हमें क्या लेना चाहिए? आयरन की टैबलेट्स लेनी चाहिए, या हीमोग्लोबिन की कमी हो तो आयरन की टैबलेट्स लेनी चाहिए, इससे कि क्या होगी, हमारे शरीर में पूर्ति होगी। हमने जाना कि फीमेल फीमेल में जो आरबी रेड हीमोग्लोबिन है उसकी मात्रा कितनी होती है? 12.5 से 15.5 ग्राम डेसीलीटर। हो सकता है आपको कभी मिलीग्राम और उसमें दे दिया जाए, तो ध्यान रखना ये ग्राम डेसीलीटर में है। और मेल में 13.5 से 17.5 ग्राम डेसीलीटर ये इनकी संख्या होती है। साथ ही साथ हमने ये भी जाना कि फीमेल्स को चक्कर क्यों आते हैं, क्योंकि हीमोग्लोबिन की संख्या कम, यदि हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा तो ठीक से वर्क नहीं करेगा, ऑक्सीजन नहीं पहुंचा पाएगा, तो हमारे माइंड में ऑक्सीजन नहीं जा पाएगी, इससे क्या होगा, चक्कर आने स्टार्ट हो जाएंगे। क्योंकि महिलाओं में पहले से ही हीमोग्लोबिन कम है, इसी वजह से महिलाओं को चक्कर आने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं पुरुषों की तुलना में। हमने जाना कि आरबीसी जब मर जाती हैं, उनका जीवन काल कितना है, 120 दिन। जब इनकी जीवन आयु पूरी हो जाती है तो ये कहाँ जाती हैं, स्प्लीन में जाती हैं, जो कहाँ पाया जाता है, हमारे लेफ्ट साइड में जो रिब्स हैं उसके नीचे स्प्लीन पाया जाता है, रिब्स के अंदर, जो हमें दिखाई नहीं देता, इसीलिए हम स्प्लीन को क्या बोलते हैं, ग्रेवयार्ड, कब्र बोलते हैं। और जो हमारी यकृत भ्रूण अवस्था में होते हैं तो हमारी आरबीसी कहाँ बनती है, यकृत में बनती हैं। और सामान्य स्थिति में बोन मैरो या अस्थि मज्जा में हमारी आरबीसी बनती है। आरबीसी में ना तो केंद्रक पाया जाता है ना तो लाइसोसोम पाया जाता है। ये बात याद योग्य रखने का है कि ना तो इसमें केंद्रक पाया जाता है और ना ही इसमें लाइसोसोम पाया जाता है। लाइसोसोम पाया जाता है, ये दोनों ही इसमें नहीं पाए जाते, कि ना तो केंद्रक पाया जाता ना ही लाइसोसोम। अगर आपने मेरी पहली वीडियो देखी हो सेल्स वगैरह में तो आप समझ जाएंगे कि केंद्रक किसको बोलते हैं हम और लाइसोसोम किसे बोलते हैं। आज की वीडियो में हमने Blood के बारे में जाना। I hope आप सभी को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो और समझ में आया हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उन्हें भी ये नॉलेज हो सके कि हमारे अंतर्गत Blood के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।